Hare Krishna. आज का ये वीडियो मेरे सभी हिंदू भाइयों और बहनों के लिए और उन सभी के लिए जो अपने आप को sanatani कहते हैं उनके लिए है। ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट वीडियो है। वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो के लास्ट में आपसे 8 प्रश्न मैंने पूछे हैं, आप लोग उसका उत्तर जरूर मुझे दीजिएगा।
Sadhu Sangha, Sadhu Sangha, Sarva Shastra Kai Lobha Matra Sadhu Sangha Sarva Siddhi Hai।
तो हुआ यूं कि मैं हाल ही में गया था Passport Office. मैं ग्रेटर नोएडा में रहता हूँ। Ghaziabad Passport Office गया था मैं अपना पासपोर्ट रिन्यू करवाने के लिए, क्योंकि मेरा पासपोर्ट एक्सपायर हो गया था। तो पासपोर्ट में जब गया ऑफिस वहाँ पे, तो धोती कुर्ता पहना हुआ था मैंने और मेरे माथे पे तिलक हमेशा रहता है। तो सबसे पहले जब मैं वहाँ पर गया तो बाहर लाइन लगी हुई थी, सबका टाइम था 11:15, 11:30, 11:45, 12, 12:15, ऐसे ऐसे करके 15-15 मिनट के बाद का स्लॉट था। तो मेरा 11:45 AM का स्लॉट था मेरा। मैं 11:20 के लगभग पहुंच गया था वहाँ पे। और जब वहाँ देखा तो मैंने काफ़ी लंबी लाइन लगी हुई थी। तो मैंने देखा लोग खड़े हुए हैं। सबसे पहले उन्होंने मुझे ऊपर से नीचे तक चेक किया, ओके। तो कई लोगों का जो रिएक्शन मैंने देखा, ये मैं लोगों का बता रहा हूँ अभी आपको, ठीक है। रिएक्शन देखा, कहाँ कहाँ से आ जाते हैं पंडित लोग, इनको भी विदेश जाना है, ऐसे मुंह सिकोड़ रहे थे। It's okay. मैं अंदर गया, मेरा नंबर आया। अंदर मैंने देखा कि Passport Office में जो अधिकारी बैठे हुए हैं वहां पर, वो लोग भी मुझे इसी नज़र से देख रहे थे और वैसे ही मुझे ट्रीट कर रहे थे। तो ये सिलसिला चलता रहा जब तक कि मेरा पासपोर्ट उन्होंने नहीं देखा। फाइनली जब मैं गया काउंटर पे, वहाँ पर उन्होंने मेरा पासपोर्ट देखा। तो उसके बाद वो मुझे चेक करने लगे वापस से, पासपोर्ट देखते मुझको देखते कि ये पंडित जी यूनिफॉर्म में, ये कौन सा यूनिफॉर्म है, तो धोती कुर्ता पहना हो, यहाँ पे ये यूनिफॉर्म। तो जब उन्होंने मेरी यूनिफॉर्म में फोटो देखी और देखा कि इसमें वीज़ा लगे हुए हैं, स्टैंप लगे हुए हैं इतने सारे, देख के ओ my God, अच्छा, तो उनका पूरा रवैया बदल गया। उसके बाद क्या हुआ, कई सारे, जैसे आप लोग जब जाते हैं, जिसको पता है पासपोर्ट जिसने बनवाया है या रिन्यू करवाने जब जाते हैं, तो बहुत सारे प्रोसेस होता है। पहले इस काउंटर पे जाओ, फिर इस काउंटर पे, फिर इस काउंटर पे, फिर इस काउंटर पे, लाइक this कई काउंटर्स पे जाना होता है। फाइनली नंबर आया जहां पे फाइनल काउंटर, जहां पे आपका फोटो लिया जाता है पासपोर्ट के लिए, नया पासपोर्ट जो आपको इशू करते हैं उसके लिए फोटो लिया जाता है। तो जब मैं वहां पर चेयर पर बैठा, सामने मैडम जी बैठी हुई थी, उन्होंने कहा सर ये तिलक हटा लीजिए। व्हाट? मैंने पूछा क्या मैम? तिलक हटा लीजिए सर। मैंने पूछा क्यों? नहीं ये हम अलाउ नहीं करते। अलाउ नहीं करते? सीरियसली, हम इंडिया में हैं, भारत देश में हैं, ये तिलक हमारी पहचान है, सनातन धर्म, हम झंडा लेके तो चलते हैं, तो ये तिलक हटा लीजिए। मैंने मैडम से पूछा, मैडम सॉरी मैं समझा नहीं। सर ये तिलक it's not allowed, सिर्फ पासपोर्ट फोटो में नॉट, इसको आप मिटा लीजिए।
मैंने अपने आप को कंट्रोल किया, अपने इमोशंस को, अपने एंगर को, काफ़ी कुछ मिक्स्ड इमोशंस चल रहे थे अंदर। I hope आप लोग समझ सकते हो। हाँ, मैंने बोला मैम I am sorry, क्यों अलाउड नहीं है ये? सर नहीं, ये हम ना जनरली ये अलाउ नहीं करते। क्यों अलाउ नहीं करते ma'am? I just want to know the reason. उनके पास कोई रीज़न नहीं था, कोई लॉजिक नहीं था, जस्ट हम अलाउ नहीं करते। मैं बोला I am sorry ma'am, मैं तिलक नहीं हटा सकता, प्लीज़ आप फोटो लीजिए। उन्होंने बोला कि देखिए सर, हम ये अलाउ तो नहीं करते, लेकिन जब कोई बहुत ज़्यादा इंसिस्ट करता है तो फिर उसको लिख कर रिटर्न में देना होता है ये चीज़। I was shocked, I was literally shocked. Ma'am क्या रिटर्न में देना होता है, क्या लिख के देना होता है? <clears throat> Sir आपको यही लिख कर देना होगा कि आप जो फोटो खिंचवा रहे हैं पासपोर्ट के लिए वो आप तिलक के साथ खिंचवा रहे हैं और इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझे तो मैम कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, मुझे क्यों प्रॉब्लम होगी, प्रॉब्लम तो आपको हो रही है। <clears throat> नहीं सर, आपको लिख के देना होगा कि आपको problem. Seriously I was literally shocked, I was literally shocked कि ऐसा कैसे हो सकता है। ऑफ कोर्स जब पहले मैंने पासपोर्ट बनवाया था तो मैं भक्ति से जुड़ा हुआ नहीं था, तो ऑफ कोर्स ये तिलक वगैरह का कोई सेंस बनता नहीं था। 2012 में I think passport मैंने बनवाया था, 10 साल का पीरियड होता है रिन्यू का, 2012-13 में बनवाया था, 2014 से मैं iskcon से जुड़ा था। <clears throat> तो मैंने बोला मैम मतलब लिखने का क्या मतलब, मुझे समझ नहीं आया। सर जस्ट आप ये लीजिए वाइट पेपर, इस पर आप लिख के दे दीजिए कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तिलक में फ़ोटो खिंचवा रहा हूँ। मुझे मतलब गुस्सा भी आ रहा था, फिर मुझको हंसी भी आ रही थी कि मुझको तो प्रॉब्लम है ही नहीं, इसीलिए तो मैं खिंचवा रहा हूं ना, तो मुझे ये लिख के क्यों देना है कि मुझे प्रॉब्लम नहीं है। एनी how मैंने लिख कर दे दिया कि ठीक है, मुझको इस तिलक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं अपनी फोटो ऐसा ही चाहता हूं पासपोर्ट में। लेकिन प्रश्न ये उठता है, हम जो यहां पर बहुसंख्यक हम बोलते हैं, ये जो भारत देश है, देखा जाए तो हर देश जो है वहां पे एक कम्युनिटी होती है जो बहुसंख्यक होते हैं, राइट। अगर आप वेस्टर्न कंट्रीज में चले जाए तो वहां आपको क्रिश्चियंस मिलेंगे, इधर आप अरेबियन कंट्रीज में चले जाएं आपको मुस्लिम्स मिलेंगे। लेकिन जब बात भारत की आती है, यहां पर हम हिंदू होके, हम sanatani होके, सो कॉल्ड, हम अपने ही भारत में हमको अपनी ही चीजों के लिए हमें जस्टिफिकेशन देना होता है, हमें रिटर्न में देना होता है। क्यों? वाई? ऐसा क्यों है? और उसके बाद हमको ही हीन भावना से देखा जाता है। हम अगर तिलक लगाकर सड़क पर निकलते हैं, छोटे छोटे भक्तों के, हमारे जो भक्त होते हैं उनके बच्चे होते हैं, स्कूल में जाते हैं, आके रोने लगते हैं, मम्मी मैं कल से तिलक लगाकर नहीं जाऊंगा। क्यों बेटा? मम्मी मेरे सारे दोस्त लोग मेरी खिंचाई करते हैं, मुझे चिढ़ाते हैं।
क्या हो क्या रहा है? एक बच्चा रोता है कि मैं तिलक लगाकर नहीं जाऊंगा। क्यों? क्योंकि बाकी सारे बच्चे गधे हैं, उनको पता नहीं है। बच्चों की क्या गलती, उनके माँ बाप ने उनको सिखाया नहीं, उनके माँ बाप भी वैसे ही हैं। इंसानों का तो छोड़िए, आप जानवरों की बात करें। अभी हमारे एक बहुत अच्छे भक्त हैं, his grace तुष्ट गौरांग प्रभु जी, जो मुझे लेकर आए हैं बेसिकली iskcon में, जिनके वजह से मैं जुड़ा हूं, वही मुझे लेकर आए थे। तो वो मंदिर जा रहे थे तो उनको पीछे से आके कुत्ते ने काट लिया था। वाह, क्यों काटा, क्यों काटा? सेम इंसिडेंट मेरे साथ हुआ अभी एक महीने पहले, एक डेढ़ महीने पहले। मैं भी जा रहा था रात के समय, पीछे से आके कुत्ते ने काट लिया। कॉमन क्या था हम दोनों के बीच में? वो भी धोती कुर्ते में थे, मैं भी धोती कुर्ते में था। कुत्तों को आदत हो गई है जीन्स में, पैंट में, शर्ट में, टी शर्ट में देखने की लोगों को। और जो जीन्स में है, पैंट में है, निक्कर में है, कच्छे में है, उन कुत्तों के हिसाब से वो लोग नॉर्मल है। अगर कोई धोती पहनकर चल रहा है तो ये कोई एबनॉर्मल है, कहीं चोर हो सकता है, कोई डकैत हो सकता है, कोई तो कुछ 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 गड़बड़ है, और कुत्ते जाके अटैक कर देते हैं। इंसानों का छोड़िए, <clears throat> जानवरों के बीच में भी सेफ नहीं है। मेरी एक कजन है छोटी, उससे पूछा कि राम जी कितने भाई थे? 4 भाई थे। वेरी गुड, नाम बताओ। राम, लक्ष्मण, युधिष्ठिर, और एक याद नहीं आ रहा भैया। राम, लक्ष्मण, युधिष्ठिर और एक याद नहीं आ रहा। ये हमारे बच्चों की पढ़ाई है, ये हम अपने बच्चों को संस्कृति में दे रहे हैं। This is the legacy we are transferring. So उस Passport Office में जाने के बाद मुझे ये एहसास हुआ कि क्या हम भारत में ही रह रहे हैं? क्या जो मुगल आए थे, क्या जो अंग्रेज आए थे, वो अपनी मानसिकता कहीं छोड़ तो नहीं गए? हम बोलते हैं कि हम आजाद हो गए, लेकिन हम आजाद कहाँ हुए हैं? अंग्रेजों की मानसिकता, उनका चाल चलन, उनका रहन सहन, लाइफस्टाइल, हर चीज तो उन्होंने हमारे ऊपर थोप दिया, हर चीज तो वो देकर चले गए, सब कुछ तो उनका हमने अडेप्ट कर लिया है। बचा क्या है? कहां पे हम आजाद हैं? गुलामी तो हम अभी भी कर रहे हैं, अपने धर्म को तो हमने छोड़ ही दिया है, सब कुछ दरकिनार कर दिया है हमने, बचा है क्या? कहां से आजाद हैं हम? तो मेरा प्रश्न है आप लोगों से, ये जो इंसिडेंट हुआ, खैर मेरा पासपोर्ट बनकर आ गया है, ये आप लोग देख सकते हैं, ये मेरा पासपोर्ट है एंड यस मेरे माथे पर तिलक है। प्रश्न है मेरा आप लोगों से, ये जो इंसिडेंट हुआ, पूरा वाक्य जो हुआ, इससे 8 प्रश्न मेरे दिमाग में आए हैं। 8 प्रश्न जो मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, मैं भारत की जनता से पूछना चाहता हूं, खासकर अपने sanatani भाइयों और बहनों से पूछना चाहता हूं। 8 प्रश्न, आप लोग प्लीज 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 इसका आंसर मुझे जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। I really really want your answer. मेरा पहला प्रश्न है कि क्या आप जब घर से ऑफिस जाते हैं या कॉलेज जाते हैं या स्कूल जाते हैं, तो क्या आप तिलक लगाते हैं या क्या आप अपने बच्चों को तिलक लगाकर भेजते हैं? दूसरा प्रश्न है मेरा, क्या आपने कभी श्रीमद् भगवत गीता, श्रीमद् भागवतम या हमारे अन्य ग्रंथ कभी खोलकर पढ़े हैं, पढ़ने की चेष्टा की है? या वो भी छोड़िए, आपको पता भी है कि हमारे ग्रंथ कौन कौन से हैं? मेरा तीसरा प्रश्न है, क्या आप हफ्ते में कम से कम एक बार मंदिर जाते हैं? मंदिर जाकर घंटी बजाकर आ जाना, उसको मंदिर जाना नहीं कहते। हमारे जो मंदिर है वो एक एजुकेशन हब है, स्पिरिचुअल एजुकेशन हब। वहां पर ज्ञान मिलता है, आध्यात्म का ज्ञान। क्या कभी मंदिर जाकर आपने साधुओं का संग किया है, उनसे ज्ञान लिया है? मेरा चौथा प्रश्न है, क्या आपने कभी भगवान की कथाओं का श्रवण किया है या क्या नियमित रूप से आप भगवान की कथा का श्रवण करते हैं? मेरा पांचवा प्रश्न है, क्या कभी आपने अपने धर्म का प्रचार किया है? सड़क पर निकलकर, ऑफिस में, स्कूल में, कॉलेज में, कहीं पर भी कभी भी अपने धर्म के बारे में किसी को बताया है? दूसरे धर्म वालों की हम बात ही नहीं कर रहे, अपने खुद के भाई बहनों को, अपने sanatani भाई बहनों को जो कि भटक चुके हैं रास्ता, क्या कभी भी उन्हें आपने अपने धर्म के बारे में बताया? मेरा छठा प्रश्न है कि क्या आप भगवान के दिव्य नामों का प्रतिदिन जप करते हैं, जो कि कलयुग की विधि बताई गई है भगवत प्राप्ति की? मेरा सातवां प्रश्न है कि क्या आप जो भी खाते हैं उसको भगवान को अर्पण करते हैं, भगवान को भोग लगाते हैं? अगर नहीं करते तो हमारी बुद्धि दूषित होने का सबसे बड़ा कारण यही है। मेरा आठवां प्रश्न है कि आपके कितने मित्र हैं और उन मित्रों में से कितने मित्र हैं आपके जो भक्त हैं? अगर इन 8 में से 2 प्रश्नों का भी उत्तर आपका फेवरेबल है, इनमें से 2 चीज भी अगर आप फॉलो करते हैं तो उम्मीद है, वरना I am sorry to say, क्षमा कीजिएगा, आप अपने आप को हिंदू या sanatani कहलाने लायक नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो ये झूठे आडंबर से बाहर आइए कि हम sanatani हैं, इंटरनेट पे जो वॉरियर हम बनते हैं कि ये फिल्म को बॉयकॉट करो, इधर धरना दो, ये करो वो करो। पहले अपने धर्म को जान तो लो भाई। चले हैं हम झंडा लेकर और यही नहीं पता कि हम झंडा लेकर चल किसके लिए रहे हैं। क्षमा कीजिएगा, शायद हम लोग इस आधुनिकता में इतनी बुरी तरीके से डूब चुके हैं कि अपने धर्म का तो छोड़िए, हमें खुद का भी ज्ञात नहीं है कि हम हैं कौन। तो ये 8 प्रश्न जो मैंने पूछे हैं, कृपया करके please, I just want to see, मैं देखना चाहता हूं कि कितने लोग हैं जो वास्तव में अपने धर्म के प्रति जागरूक हैं। आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। और अगर ये आठों चीजों में 0 मार्क्स हैं तो जाग जाइए। This is the time, this is the time and this is the time.